अभिजीत एक जंगल में ट्रेकिंग कर रहा था, वहां एक राइनो था, अभिजीत उससे भागने लगा, लेकिन वह आदिवासियों के एक समूह के सामने आया, अब आदिवासियों ने अभिजीत पर हमला करना शुरू कर दिया और उसके पीछे भाग गये, वह फिर से भाग गया और एक गुफा में आ गया। गुफा के अंदर जाने पर अभिजीत को तीन दरवाजे मिले। पहले दरवाजे में जहरीले साफ थे, दूसरे दरवाजे में टाइगर था और तीसरा दरवाजा हजारों दरपणों के साथ एक बंद कमरा है। लोग केवल प्रति बिम्बो को देख कर पागल होने के लिए जाने जाते हैं अब जीत को कौन सा दर्वाजा लेना चाहिए आप अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताईए